ये देखिए halwayi style आलू के समोसे जो कि हमने आटे से बनाकर तैयार करे हैं। बहुत टेस्टी, बहुत यम्मी। तो चलिए आज ये एक वीडियो देखते हैं और इस होली जब इस होली ज़रूर बनाते हैं आलू के टेस्टी यम्मी समोसे। तो हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra में। गाइस ये देखिए हमने ले लिया है एक कटोरी आटा। नॉर्मल घर में जो आटा होता है, बस रोटी जिससे बनाते हैं बस वही आटा लिया हुआ है। ये ले ली है हमने सूजी जो कि हाफ़ कटोरी है, और स्पून से अगर देखा जाए तो पाँच से छः स्पून। तो इसको हम ऐड आपस में डालेंगे। और ये देखिए हींग दो से तीन पिंच, कस्तूरी मेथी। देखिए हम थोड़ा सा जो आ, समोसों का जो ऊपर का कवर होता है उसको भी थोड़ा सा टेस्टी बनाएंगे, जिससे कि बच्चे अगर नहीं खा पाते हैं अंदर का अंदर की stuffing, तो वो समोसे के ऊपर के कवर ही खा करके बहुत अच्छा उनको लगेगा। इतना अच्छा, इतना यम्मी, बहुत टेस्टी लगेगा। तो देखिए हमने डाल दी है अपनी कस्तूरी मेथी मसलते हुए, स्वाद के अनुसार नमक। अब इसमें हम ऐड करेंगे अच्छे से, ये देखिए ऑयल, जो कि बहुत ज़्यादा नहीं, सिर्फ इतना मोयन के लिए कि अच्छे से क्रिस्पी समोसे हमारे बनकर तैयार हों और बच्चों को ये अच्छे लगें। तो इस तरह से हम करते हुए मोयन को अच्छे से मिला लेंगे। और ये देखिए हमने ले लिया हॉट वाटर, मतलब गर्म पानी। तो इससे हम आटे को लगाएंगे, क्योंकि हमने इसमें सूजी डाली है ना, तो गुनगुने पानी से जब हम डो लगाएंगे ना अपना, तो वो उसमें जो सूजी होगी वो फूल कर आएगी अच्छे से, इस वजह से। देखिए जैसे रोटियों का आटा हम लगाते हैं, बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं और बहुत ज़्यादा लूज़ नहीं, तो इस तरह से हम आटा लगा लेंगे। क्योंकि इसमें सूजी पड़ी हुई है तो ये आपस में सोख करके अच्छे से फूल जाएगी। देखिए अब ढक कर रख दिया है दस मिनट के लिए अपने डो को। और अब देखिए फिलिंग बना लेते हैं। तो ये ले लिए हमने आलू, पाँच से छः आलू मीडियम साइज़ के थे, जिनको तोड़ के ले लिया है रफली। और अब ये देखिए हमने अपना पैन चढ़ाया है और उसमें डाल दिए दो से तीन स्पून ऑयल, ये एक स्पून ज़ीरा, इसको चटकने देंगे। हीट अच्छे से आ रही है, इसमें मटर डाल देंगे। थोड़ा सा ऐड करेंगे पानी, जिससे कि मटर को कुक करना है ना, इस वजह से कच्ची है मटर हमारी। तो ये देखिए मिर्च डालेंगे स्वाद के अनुसार, हल धनिया पाउडर हाफ टेबल स्पून, हल्दी पाउडर हाफ टेबल स्पून।
और ये देखिए चाट मसाला एक टीस्पून, और ये हमने डाला अमचूर पाउडर हाफ़ टी स्पून। तो इससे हम नमक स्वाद के अनुसार, क्योंकि हम इसमें नमक इसलिए डाल रहे हैं जिससे कि हमारी ये इस जो मटर वगैरह है कुक हो जाए अच्छे से। तो नमक हमने इसमें इतना डाला है कि जितना कि नमक और मसाले जो हमारे मटर और मसाले में पर्याप्त हो, ठीक है। जब हम आलू ऐड करेंगे तो नमक और बाद में ऐड करेंगे। तो इसे हम ढक कर के पका लेंगे अच्छे से, जिससे कि मटर हमारे अच्छे से पक जाए, कुक हो जाए। ये देखिए इसमें हमने डाला हुआ है दो स्पून धनिया, खड़ी धनिया है, जिसको हम अपने इस खल्लर कुटना में कूट कर, ठीक है, कुटना में कूट कर दरदरा डाल देंगे। ये देखिए इस तरह से दरदरी हो गई है, यानी धनिया के दो से तीन टुकड़े हो गए हैं, बहुत ज़्यादा महीन नहीं करेंगे। तो इसको हम अपने इसमें ऐड कर देंगे, ये देख सकते हैं, क्योंकि इससे ना फ्लेवर बहुत अच्छा आता है खड़े मसालों का। तो इस तरह से हम डालेंगे इसमें और इसको क्या करेंगे अब पका लेंगे अच्छे से मटर के साथ ही, तो इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा। तो ये देखिए अभी हमारी मटर पकी नहीं है, तो इसको हम और ज़्यादा थोड़ा सा पका लेंगे। आप चाहें तो मटर बॉयल करके भी डाल सकते हैं, लेकिन जो टेस्ट इस तरह से आता है वो और नहीं आता है किसी तरह से। तो इस तरह से देखिए अब हम क्या करेंगे, मटर का एक दाना लेंगे और तोड़ कर देख लेंगे कि ये हमारा फूट रहा है, टूट रहा है या नहीं। तो देखिए मटर का दाना फोड़ दिया है, फूट गया है हाथ से, तो हम इसमें आलू ऐड करेंगे और आलू ऐड करने के बाद में इसको मिक्स कर लेंगे। ये देख सकते हैं अच्छे से मिक्स करेंगे, जो बड़े टुकड़े हैं उनको भी तोड़ देंगे अच्छे से। तो अब इसमें हम फिर से नमक डाल रहे हैं आलू के हिसाब से थोड़ा सा, लेकिन याद रहे कि हमारे चाट मसाला में भी नमक है और हमने मटर को पकाते समय भी नमक ऐड किया था और हमारा डो में भी नमक है। तो ये देखिए हमने डाल दिया है हरी धनिया पत्ता, इसको करेंगे मिक्स और फिर हम अपने समोसे तैयार करेंगे। ये देख सकते हैं इस तरह से मिक्स कर लेंगे अच्छे से, इसे अच्छे से मिक्स करना है। ये देखिए मिक्स हो चुका है। तो ये देखिए डो हमारा देख लेंगे, दस मिनट डो को भी हो गया है रेस्ट करते हुए, तो उसको हम मसल लेंगे एक बार फिर से। और ये देखिए हाफ आटा हमने ले लिया है। अब इसकी हम जैसे रोटियों की हम लोई तोड़ते हैं बस उसी तरह से तोड़ना है, थोड़ा सा बड़ा बड़ा रोटियों के इतना। तो ये देखिए ऐसे ही हम सारी लोइयाँ तोड़कर रख लेंगे।
ये देख सकते हैं। और अब हम क्या करेंगे, जित जितनी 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 लोइयाँ हम बनाते जाएँगे, जैसे ही हमने बनाई तो जो बाकी की लोइयाँ बची हैं उनको वैसे ही ढक करके हम रख देंगे, जिससे कि वो सूखे नहीं। तो देख लीजिए, इसे हमें ओवल शेप में बेलना है, यानी लंबा लंबा बेलना है, गोल नहीं बेलना है चपाती की तरह। तो ये देख सकते हैं, इस तरह से बेल लेंगे हम। जैसे बस वही ट्रिक अपनानी है जैसे हमने मिनी समोसों में किया था, बस उसी तरह से हमको बेलना है। तो इसको अब हम दो भाग में नाइफ़ की सहायता से दो भाग में करेंगे, हाफ हाफ कट करेंगे। देख सकते हैं अभी, ये देखिए इस तरह से हम बेल लेंगे, अच्छे से बेलना है। अब अपने नाइफ़ से हम इसे कट कर लेंगे। ये देखिए कट कर लिया है। बस उसी तरह से हमें समोसों को भरना है जैसे हमने मिनी समोसे भरे थे। तो इसी तरह से हम सारे बेल कर रख लेंगे, फिर हम भरना स्टार्ट करेंगे समोसों को। ये देखिए इतने सारे हमने बना के रख लिए हैं। अब हम एक एक करके समोसों को भरेंगे। तो देखिए देख सकते हैं उसी तरह से हम भरना भी बताएंगे। ये एक कटोरी में ले लिया है पानी, जो कि बहुत ज़रूरी है, जिससे कि हमारे मसाले, जिससे कि हम अपनी फिलिंग भरेंगे ना तो हमारी ये कवर खुलेंगे नहीं। तो ये देखिए साइड में हमने लगा लिया है पानी। इस तरह से रखते हुए ये देखिए इसको हम अच्छे से बंद कर देंगे। ये देखिए इस तरह से बन गया है, जैसे हमारी एक कोन होती है उसी तरह से बन गया है। अब इसमें हम क्या करेंगे, अपनी फिलिंग भरेंगे आलू की, यानी stuffing. ये देखिए जिस हिसाब से आ जाए, देखिए हम घर में बनाते हैं ना तो फिलिंग अपने हिसाब से कम या ज़्यादा करते हैं, दुकानदार तो थोड़ा कम ही भरते हैं, मगर हम थोड़ा सा अच्छे से भरेंगे जिससे कि अच्छे से खाने में स्वाद आए। तो ये देखिए इस तरह से भर गया है। तो अब इसको हम पानी लगाते हुए, ये देखिए साइड से पानी लगाएंगे और इसको हम चिपका देंगे इस तरह से अच्छे से। और यहाँ पर हम डालेंगे एक प्लेट अपनी छोटी सी, जो कि समोसे का आकार देगी। देखिए ये बन चुके हैं। ये देखिए गाइस, ये देखिए समोसे का आकार बन गया। तो इसी तरह से हम सारे समोसे बना करके तैयार कर लेंगे। ये देखिए इतने सारे समोसे बनकर तैयार हैं। तो इनको हम करते जाएंगे फ्राई। तो देखिए हमने ऑयल को धीमी गैस पर रख करके रख दिया था, अच्छे से हीट आने लगी है। तो थोड़ा सा डो डालकर हम देख लेंगे। ये देखिए डालते ही डो हमारा ऊपर नहीं आया है, थोड़ी देर बाद आया है। तो ये हमारा इसका मतलब ऑयल बिल्कुल परफेक्ट है। तो ये देखिए इस तरह से समोसे डाल देंगे। एक बार में जितने समोसे आए बस उतने ही समोसे डालने हैं, बहुत ज़्यादा कढ़ाई नहीं भरनी है, ठीक है। तो इस तरह से हम सेक लेंगे समोसों को। अगर आप बहुत ज़्यादा कढ़ाई भर देंगे तो ये एक दूसरे में लग कर ये टूट भी सकते हैं। तो इस वजह से हमने बोला और उनको धीमी फ्लेम पर ही हमें कुक करना है, बहुत हाई फ्लेम पर नहीं। अगर हाई फ्लेम पर कुक करेंगे तो ये क्रिस्पी और टेस्टी नहीं बनेंगे। तो ये वैसे ही हो जाएँगे जैसे हमारी कचौड़ियाँ होती हैं आलू भरी। तो इस वजह से इनको हम धीमी फ्लेम पर कुक करेंगे। ये देखिएगा, ये देखिए हमारे समोसे कुक हो चुके हैं। तो इनको हम बाहर निकाल कर रख लेंगे और इसी तरह से बाकी के बचे हुए समोसों को भी हम करेंगे फ्राई। तो ये देखिए इस तरह से करते हुए फ्राई कर लेंगे सारे समोसों को। ये देखिए गाइस, हमारे सारे समोसे फ्राई हो चुके तैयार हैं और कितने यम्मी, कितने टेस्टी लग रहे हैं देखते ही कि बच्चे हों या बड़े देखते ही
सब खाएँगे तो यम्मी टेस्टी। देखिए फीलिंग देखकर ही मुँह में आ रहा है पानी। तो अगर हमारी ये रेसिपी पसंद आई हो तो please like, subscribe and share. मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट रेसिपी के साथ। बाय।